देश के बजचट पर उत्तर ब्रदेश सरकार की क्रशी मंत्री सूरी प्रताप शाहीय ने विर्थी मंत्री के बज़ट का स्वागत करती हुए काहा की बजट में देश के हद नागरिक की चिंतागी गई है ग्रामेंड विकास और इंफ्रेस्ट्रक्चर पर भी बल दिया गया है और कुसुम योजना के अंतरगर देश के 20 लाग किसानों को सोलर पॉम से जूनने की विवस्ता की जा रही है ये किसानों की आम धनी बढ़ाय जाने की दिशा में महत्वबून कदम है क्रशी शेत्री की समस्याओं की निराकरण के लिए 15 लाग करोड केशी सी के माध्यम जिकिसानों को आबंदित कने का लक्ष रखा गया इससे क्रशी शेतरी की बहतरी होगी, क्रशी में टेखनोलोजी का इस्तिमाल बढ़ेगा, उतपादन के भंदारण के लिए बजट में ठोस कदम उठाये गए पिछले 70 साल उसे देश में भंडारन की समस्या है उस समस्या के समाधान के लिए मोधी सरकार ने बजट में प्रात्मिक्ता दी है हर तैसिल और ब्लोक की स्तर तक भंडारन की व्यवस्ता की जाएगी ग्रामिन शेत्रों में महिलाओं की द्वारा चलाये जारे स्वयम सहता समो को छोटे भंडारन के इंद्र बना कर उनकी गती विद्यो को बढ़ाने के लिए बजट में प्तावधान रखा गया मंदेगा को पशुपालन के साथ जोड़ने से दूद का और पादन बढ़ेगा जिसे देश की एकोनॉमी को गती मिलेगी मंतरी ने कहा कि मोदी सरकार में किसानों की हालत बहतर हुई मनमोहन के 10 साल के कारिकार में 6 लाग से जादा किसानों ने आत्माहत्या की मोदी जी पांस साल की कारिकार में जो आकला आया है उसमें किसानों के आत्माहत्या घटी है मोदी सरकार के पांस साल के कारिकार में 10.5 लोग पांच हजार किसानों ने आत्माहत्या की इसका मतलब है कि मोजी सरकार के कारिक्रमों का सीधा फाइदा किसानों तक पहुंचा है कोईड विकास और इंफ्राइस्ट्रक्षर के उपर बल दिया गया है साथ साथ में कृशी छेत्र की समस्याओं के निदाकरंड के लिए 15 लाख करोर रूपए के सीसी के रूप में किसान को आवंटित के जाने का जो लक्ष रखा है इससे कृशी छेत्र के भीतर बेहतरी भी हो और उस समस्या के समाधान के लिए मोधी सरकार ने प्रास्मिक्ता के आधार पर बजट रखा है और यह इस बात की विवस्ता की है कि हर तहसील अस्तर और ब्लास अस्तर तक हम बंदारन की विवस्ता कर सकें ग्रामिर्च शेत्रों में महिलाओं के द्वारा चलाये जाने वा को छोटे भंदारन के जाने के और वहां पर उनके गतिविधियों को बढ़ाए जाने के लिए बजट में प्रात्मिक्ता से जोस्ता की गई है मनुरेगा को पशुपालन के साथ जोड़ करके जो काम शुरू किया रहा है इससे देश का दूदूद पालन बढ़ेगा और दे साल के मोदी जी की सरकार में वो संख्या घट करके साड़े दस जार के करीब आ गई इसका मतलब ही है कि मोदी सरकार के कारिक्रमों का सीधा फायदा किसान को पहुंचा है और आज दुनिया की जो दूसरी बड़ी योजना है अविश्मान भारत के बाद पीम किसान सम्मान न के उपर 50% अनुदान दे रहे हैं और 80% तक का अनुदान हम कस्टम हाइरिंग सेंटर के माज़म से दे रहे हैं उत्तर प्रदेश जैसे राजी के भीतर पिछले दो वरसों में 18,000 से जादा सोलर पंप लगा करके किसानों को बीली के खर्चे से मुक्त करके और उनको सीधा ह टीस लाग किसानों के सोलर पंप के माद्यम से केती के सिचाई की व्योक्ता की जा रही है यह किसानों के आमदनी को बढ़ाय जाने की दिसा में यह महत्तपूर्ण करने